क्यान रूची व्लॉग में बहुत बहुत स्वागत है आज हम फिर हाजिर है आपके साथ एक नए व्लॉग के साथ आज हम जा रहे हैं अभी खाना बनाने तो अभी हमने प्याज काट लिया तो आज हम बनाएंगी मसूर की दाल तो दोस्तों सुमल्जूर्ण की दाल भी मैंने भिगोंके रखी है तो आप सभी लोग हमारे साथ बने रहिएगा हम आपको पूरा दिखाएगे लुटीन का रहा हम आपके साथ जरूर शेयर करेंगे तो आप सभी लोग पूरा देखिएगा अगर अच्छा लगे तो लाइक करिए शेयर करें अगर आप हमारे चनल पर पहली बार हैं तो प्लीज हमारे चनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन को भी प्रेस करिए तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं सुबा क सब्सक् cripple Manager अर्प दावर चाटस का वाँज अच्छ अशे मिरस है constitute mobile to देटी हिसअ सभदें देगा त इसलिए टृपिन देएगे क्यों कि वेगी भी वग्यरा तो बचचे क्योंकि ऐसे हम नॉर्मल चटनी बना लेते हैं घर पे लेकिन आज हम पका के चटनी बना रहे हैं तो यह हमने टमाटर भी डाल दिये हैं और इसमें सौधा नुसार हम नमक भी डाल देंगे और नमक डालने के बाद हम इसको ढख देंगे ढख कर इसको पकाएंगे यह चटनी खाने में बहुत टेस्टी लगती है अगर आप लोगों ने यह चटनी ट्राई नहीं की है तो एक बार जरूर ट्राई करिएगा और बिटिया अब इसकोल के लिए तैयार होने जा रही हैं और इधर अभी हमारा पूरा काम पड़ा हुआ है क्योंकि सबेरे की 6 बजे हुए ह और आउसमान सो रहे हैं सारा विस्तर हमारा इसे ही पड़ा हुआ है अभी हम बार में यह सारे काम करेंगे तो आप देख सकते हैं कि चटनी हमारी बिल्कुल बनकर रेडी हो चुकी है और अब हम बच्चों का टिफिन बांदेंगे तो हम चटनी बनाए हैं और बच्चों के लिए रोटियां बनाए हैं तो रोटी और चटनी बांदेंगे यूंकि आज सब्जी में कुछ भी नहीं था इसलिए हम चटनी बनाए हैं टिफिन बांदना भी बहुत जरूर चाहते हैं और बिटिया हमारी दोनों तयार हो गई है और पापा के साथ जाएंगी तो पापा इंको छोड़ने जाएंगे श्कूल और चोड़कर उधर से अपने ऑफिस भी चले जाएंगे क्योंकि इनका ऑफिस भी साड़े साथ बजे से है तो उधर ये साथ बजे बच्चों को छोड़ते हैं और उसके बाद साड़े साथ बजे अपने ऑफिस भी चले जाते हैं तो बच्चे हमारे स्कूल जा चुके हैं और अब हम अपना नास बढम करना होता है तो यह हम 8 बजे की करीब नाश्टा करते हैं और उसके बाद ही हम अपने घर के काम करेंगे क्योंकि आज हमें उठने में लेट हो गया है, हमको देर हो गई है, सुबह हम काफे देर तक सोते रहे क्योंकि कल रात में हम जगे थे, देर तक आयस्वान की तबियत सही नहीं थी, उनको सर्थी थी तो इसलिए वो सो नहीं पाएं, तो उनी के साथ हमको भी जगना पड़ा, तो ये अभी हमारा ज़ाडू वाडू लग रहा है, क्योंकि ये सबेरे के साड़े आठ बजे हुए हैं, और साड़े आठ बजे हम अपना ज़ाडू लगा रहे हैं, घर की साफ सफाई कर रहे हैं, और उसके बाद ही हम आगे के काम करेंगे, अभी हमने नहाया भी नहीं है, नहाँ धो करके ही हम खाने की तैयारी करेंगे, अभी हमारा ज़ाडू भी लग गया है, और अभी पोचा भी हमारा लगना बाकी है, ज़ाडू लगाने के बाद हम पोचा लगाएंगे, तो ये ज़ाडू वडू हमने अच्छे से लगा ली है, क्योंकि एक बजे तक हमें खाना भी बना कर रेडिक करना तो इसलिए यह सारे काम हमें जल्दी-जल्दी करने रहते हैं सबेरे सब्से ज्यादा टैंसन रहती है जब तक घर के यह काम नहीं होते हैं तब तक बहुत भारी-भारी सा लगता रहता है क्योंकि साफ सफाई के बिना तो कुछ भी करना अच्छा नहीं लगता है इसलिए अब ही से हम बनाना स्टार्ट करेंगे क्योंकि बच्चे एक बज़े आएंगे इसकूल से बच्चे आते हैं तो उनको बहुत सेडी से भूक लगी होती है इसलिए हमें टाइम से खाना बनाबर रखना होता है अब हम्दार बनाएंगे चावल बनाएंगे और रोटियां बन तो अभी विसन की चत्नी हमारी बच गई थी जो हमने बच्चों को टीफिक में दिया था तो यह देख सकते हैं आप लोग अभी हमारी चत्नी बची हुए है तो चत्नी भी हम लोग खाएंगे मजूर की डाल बनाएंगे मसाले वाली चावार और रोटी तत्ता हमारे बन रहा है तब सकते हम अपने बालों को बान देते हैं कि अपने नहाना दोना कर लिया था लेकिन अपने बाल नहीं बाने थे तो हम बाल बान देंगे झाल झाल तो हम तयार होगे हैं और हमारे पिजार हैं पखनी वाले हैं और अधनी के चावल दनाना है चावल जी हम पखासर से बना लेंगे जिए एक बिले पर हम तो चनल को यार करना लेगा हम आपको आयसमान से भी मिलवा देते हैं ये देखिए आयसमान हैं इनकी तबिएत सही नहीं है तो ये घर पर ही हैं उसके बाद ये पुरा सुबाद और टाیम ये गर्मी में रहे हैं और गर्मी से आने के बादjść एक बम से एसी वाले रूम में आ गये हैं इसके कारण इनको सर्द और गर्म हो गया है और सर्दी गर्मी की कारण इनको जुखाम भी हो गया है तो ये देखिए इनका चेहरा कितना उत्रा हुआ है तो अभी हमने इनको दवावा पिला दी है हमने इनको डॉक्टर को दिखाया था तो डॉक्टर ने दवाईयां दी थी हमने इनको दवाईयां खिला दी है और इनका ज्यादा ओली चीज़ें अभी डॉक्टर ने मना किया है इनके गले में खराज से बहुत ज्यादा इनको छाती पे बलगम भी जमा हुआ है तो डॉक्टर ने इनको ठंडी चीज़ें खाने से मना किया है ठंडा पानी पीने से मना काटव देखते हैं अब इनका चायणास्ता हो गया है हमने इनको दबाईयां भी खिला दी है तो इस समय तव्यश्म eating कराव जिसकार्ण योई श्कूल नहीं छा रहे हैं और पर उड़ा दिन को देखें कि वह रहा है तो इनकी दबाईया चल रहे हैं तो आज कि जाना है इन्हें ले करके दॉक्टर की यहां फिर से हम दिखाने जाएंगे पुले तो आज थोड़ा लेट हो गया है तो हम दोनों को भूक लगी थी तो हम दोनों खाना खा रहे हैं तो मसूर दाल चावल और रोटी हमारी बनकर ready हो गई है और लोग कास लिए तो यह हमारे डेवर की बिटिया आ गई हमारे घर ना खा लिया क्या खाया है कुंदरू की सबजी और रोटी खा क्या ही हो अच्छा और मम्मी क्या कर रही है ममा च्छा तो रही ममन और भीया कहा हूं तुम क्यों ने गई इसकूल कि आज पता चालर से मोझे मैंगो बनाना था मैं गुपराना था इसलिए इस्कूल नहीं गई या क्योंकि मैं पर चार पेपर ही दे था चार पेपर पापा से बोलती ही लेके आते अचार पापा से लिया करो पैसा एक कल जाना स्कूल ठीक है स्कूल का नागा नहीं किया जाता है तो रानी बिटिया बनोगी डॉक्टर बन जाओगी ठीक है हुआ